जी हाँ बिल्कुल। देखिए, हमारे साथ Madhya Pradesh बीजेपी के अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा जी हैं। इस वक्त प्रदेश कार्यालय पहले जाएंगे, वहां पर विधायक दल की बैठक की तैयारियों का जायजा लेंगे और उसके बाद सीधे वहां से एयरपोर्ट के लिए निकलेंगे। और जो पर्यवेक्षक आ रहे हैं मनोहर लाल खट्टर के साथ दो अन्य पर्यवेक्षक लक्ष्मण और आशा लाकड़ा, उनको रिसीव करेंगे और विधायक दल की बैठक दोपहर में होगी। विष्णुदत्त शर्मा जी से सीधे बात कर लेते हैं। बहुत बहुत स्वागत है। आज मध्य प्रदेश के लिए आपके लिए एक बड़ा दिन है।
आपका आपका भी स्वागत है विकास जी, मध्य प्रदेश के अंदर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
लेकिन एक बड़ा सवाल यह है कि मध्य प्रदेश में आखिर मुख्यमंत्री होगा कौन, क्योंकि लंबा इंतजार हो गया, इतने बड़े बहुमत के बावजूद पार्टी ये नहीं तय कर पा रही कि मुख्यमंत्री कौन होगा।
नहीं विकास जी, ऐसा नहीं है। आप तो Bharatiya Janata Party को अच्छे तरीके से जानते हैं। Bharatiya Janata Party में हमारा जो नेतृत्व है वो अपने संगठन के कार्यकर्ता को जो काम तय करता है, तो जो भी काम तय होगा और जिसको भी तय होगा वो उचित निर्णय हमारा केंद्रीय नेतृत्व करेगा और मुझे लगता है कि उसके बारे में तैयारी हो ही गई है। अभी आज विधायक दल के नवनिर्वाचित विधायक दल, दल की बैठक है। ऐतिहासिक जीत मध्य प्रदेश के अंदर हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो मध्य प्रदेश के मन में मोदी और मोदी के मन में मध्य प्रदेश के अभियान को जनता ने ताकत दी है। 2024 का सेमीफाइनल के मध्य प्रदेश से इसका आगाज हुआ है कि आगामी आने वाले 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ऐतिहासिक और प्रचंड बहुमत की जीत का सेमीफाइनल मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान के अंदर हुआ है। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी जी को आशीर्वाद मध्य प्रदेश की जनता ने दिया है। नेता भी मध्य प्रदेश को जल्दी मिलेगा।
क्या प्रक्रिया क्या रहने वाली है? नेता जो चुनने की प्रक्रिया आज क्या रहने वाली है?
ये चुनने की प्रक्रिया विधायक दल, आज नवनिर्वाचित विधायक दल की बैठक है। विधायक दल में नए नेता का चुनाव होगा।
नए नेता के चुनाव के लिए क्या क्या सीधे नाम का प्रस्ताव रखा जाएगा या उनसे सलाह मशवरा किया जाएगा या छोटे छोटे ग्रुप में उनसे बातचीत की जाएगी?
अब ये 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 विकास जी पर्यवेक्षक हैं। Bharatiya Janata Party की अपनी कार्य पद्धति है, उसके अनुसार ही सारी चीजें होती
ये कहा जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में वहां पर आदिवासी मुख्यमंत्री दे दिया गया है, तो क्या मध्य प्रदेश में पिछड़ा मुख्यमंत्री हो सकता है, पिछड़े वर्ग से जुड़ा हुआ, या अगड़े वर्ग से भी जुड़ा हुआ मुख्यमंत्री हो सकता है? आपको क्या लग रहा है, किस तरफ जा रही है प्रदेश की राजनीति?
हैं। विकास जी, मध्य प्रदेश के अंदर नहीं, देश के अंदर माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने मैं देश के अंदर सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये जो मंत्र है भारतीय राजनीति का, तो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी देश में सबका साथ सबके विकास के इस मंत्र पर आज भारत की राजनीति केंद्रित है। तो इसलिए जो भी समाज के अनुरूप, प्रदेश के लिए, देश के लिए जो आवश्यक होगा, उसके अनुसार ही संगठन निर्णय करता है।
एक बड़ा सवाल यह है कि इस बार सामूहिक नेतृत्व में चुनाव हुआ था, तो सामूहिक नेतृत्व में चुनाव का मतलब हो गया कि कोई भी मुख्यमंत्री हो सकता है, तो क्या शिवराज सिंह चौहान फिर से मुख्यमंत्री चुने जा सकते हैं?
देखिए, मेरा ऐसा मानना है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने मध्य प्रदेश के अंदर जो अभियान लिया, और आज मैं कहता हूं कि सामूहिक नेतृत्व के साथ जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने सांसदों को संबोधित किया तो उन्होंने कहा ये चुनाव सामूहिक नेतृत्व पर और टीम स्पिरिट से लड़ा हुआ चुनाव था। भाजपा का एक एक कार्यकर्ता मध्य प्रदेश के अंदर तो चौसठ हजार पांच सौ तेईस बूथों पर वो इस उत्कंठा के साथ चुनाव लड़ रहा था कि 2024 में पुनः प्रधानमंत्री मोदी जी को बनाना है तो मध्य प्रदेश के अंदर हर बूथ पर चुनाव जीतना है। इक्यावन प्रतिशत वोट शेयर का हमारा संकल्प था। माननीय अमित शाह जी ने, जो देश के गृह मंत्री, भारतीय राजनीति के आधुनिक चाणक्य जिनको कहा जाता है, उन्होंने मध्य प्रदेश को टास्क दिया था और इसी पर उन्होंने यहां अथक मेहनत परिश्रम माननीय अमित शाह जी ने भी किया। और उसमें मुझे आज गर्व है कि हम 101 विधानसभाओं में इक्यावन परसेंट के लगभग वोट शेयर हमारा मध्य प्रदेश के अंदर आया है। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नेतृत्व, अमित शाह जी को रणनीति और Bharatiya Janata Party का हमारा जो अथक परिश्रम कार्यकर्ताओं ने नीचे किया है, केंद्र राज्य सरकार की योजनाएं, ये आधार है। इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि जो उचित निर्णय होगा केंद्रीय नेतृत्व करेगा।
आप स्वयं प्रदेश अध्यक्ष हैं, आपने कहा कि टीम स्पिरिट के साथ चुनाव लड़ा गया, टीम के लीडर तो आप थे, प्रदेश अध्यक्ष थे, तो आप भी मुख्यमंत्री की रेस में हैं?
यही Bharatiya Janata Party की विशेषता है कि मेरे जैसे एक सामान्य कार्यकर्ता को प्रदेश अध्यक्ष बनाती है, जहां पर एक से एक अनुभवी, ये कुशाभाऊ ठाकरे का प्रदेश है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि भाजपा को दुनिया का सबसे बड़ा दल बनाने में मध्य प्रदेश Bharatiya Janata Party के संगठन की भी बड़ी भूमिका है, इसलिए मेरा बूथ सबसे मजबूत अभियान उन्होंने भोपाल से लिया था। तो इसके बावजूद मेरे जैसे सामान्य किसान के बेटे को Bharatiya Janata Party के प्रदेश का अध्यक्ष बनाया गया, तो टीम ही उन सब वरिष्ठों का, उन सब लोगों का आशीर्वाद स्नेह है कि सबने मिलकर के ताकत दी और ये परिणाम है कि टीम स्पिरिट के कारण से ही Bharatiya Janata Party आज, जो हमने कहा था कि आज तक की सर्वाधिक सीटें जीतेगी, आज तक का सर्वाधिक वोट शेयर Bharatiya Janata Party को मध्य प्रदेश के अंदर मिला है। गुजरात के बाद मध्य प्रदेश दूसरा राज्य है जिसको इतना वोट शेयर मिला है, अड़तालीस दशमलव छियासठ परसेंट वोट हमें मिला है, जो आज तक के इतिहास का सबसे ज्यादा मत प्रतिशत है। गुजरात में तिरपन परसेंट है, जो हमारा टारगेट है कि हम इक्यावन परसेंट जाएंगे। तो इसलिए मैं ऐसा मानता हूं कि इस दिशा में हम तो निमित्त हैं, जिम्मेदारी है, बाकी तो टीम स्पिरिट के आधार पर यह चुनाव जीता गया।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो विष्णुदत्त शर्मा का कहना है कि टीम स्पिरिट के आधार पर चुनाव जीता गया है और मोदी के मन में मध्य प्रदेश है, लेकिन मध्य प्रदेश का मुखिया कौन होगा ये जब विधायक दल की बैठक होगी उसी वक्त साफ होगा। विकास भदौरिया, ABP News, भोपाल।